Hello guys, welcome back to my channel. यहाँ पर काफ़ी सारे यहाँ पर कमेंट आ रहे थे कि भाई msc second semester botany के यहाँ पर पेपर लाइए, तो फाइनली यहाँ पर Botany के पेपर लेकर आ गए हैं 2024 के। तो वीडियो को आपको अंत तक देखना और पेपर किस तरह से आता है Botany का पेपर वो देखेंगे। इन सारे क्वेश्चनों को आपको तैयार करके चले जाना है। तो msc second semester examination 2024 का पेपर है। Botany के फर्स्ट पेपर हम यहाँ पर देखने वाले हैं। बाकी सारे पेपर मैं अपलोड कर दूंगा, आप इस चैनल को जो है सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा, सारे पेपर मिलेंगे। First semester, second semester, third semester, fourth semester, अब जो है सभी सेमेस्टर के इस चैनल पर पेपर मिलने वाले हैं msc botany के, ठीक है। तो सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में हमारा Teligram ग्रुप का लिंक भी है, What's App Group का लिंक भी है, तो सभी के सभी आप सभी को जो है ज्वाइन कर लेना है। काफ़ी सारे स्टूडेंट वगैरह मिल जाएंगे हमारे Teligram What's App Group में, ठीक है, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। Taxonomy of angiosperms का यहाँ पर जो है पेपर है, इसे हम देखेंगे किस प्रकार आया हुआ है। तो चलिए भाई वीडियो स्टार्ट हम करते हैं, वीडियो पर आपको अंत तक बने रहना है। और यहाँ पर कमेंट आ रहा था, और अभी यहाँ पर बात करें रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय और कई सारे विश्वविद्यालय जहाँ पर msc botany के यहाँ पर पेपर नहीं हुए हैं, तो उनके लिए जो है काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है और कई सारे प्रश्न जो है यहाँ से आते भी हैं, ठीक है। और ये जो पेपर है ये राजा शंकर शाह यूनिवर्सिटी छिंदवाड़ा का है, ठीक है। यहाँ पर 40 अंक का पेपर है, लेकिन आपके इसमें हो सकता है 80 अंक का पेपर आता हो, 70 अंक का पेपर आता हो। तो इसमें क्या करता है वो, जैसे यहाँ पर 2 अंक के प्रश्न आते हैं तो आपकी यूनिवर्सिटी में वही अंक 5 अंक में आते हैं। यदि यहाँ पर 5 अंक में आते हैं तो वही आपके यहाँ पर 10 अंक में आते हैं, इस टाइप का होता है। बाकी क्वेश्चन यहाँ पर सेम आते हैं, तो क्वेश्चनों को गौर करना है, अंक पर नहीं जाना है। तो हिंदी इंग्लिश दोनों मिक्स में आया हुआ है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं। प्रश्न यहाँ पर तो दिया हुआ है, 3 खंड यहाँ पर दिए हुए हैं ए बी सी डी। पहले सेक्शन ए की यहाँ पर बात करें तो वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए हुए हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन। क्योंकि 5 ऑब्जेक्टिव आते हैं, हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में ऑब्जेक्टिव ना आते हो, तो क्वेश्चन आंसर को तो देख ही लेना है कम से कम भी, बाकी ऑब्जेक्टिव भी आपको देख लेना है कितना आखिरकार आपको बनता है, वो भी तो आप अंदाज़ लगा सकते हैं इन क्वेश्चनों को देखकर। तो पहला यहाँ पर जो विकल्प आया हुआ है इस तरह से आया हुआ है। यदि आपको इन सभी के आंसर पता है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा। जेनेरा क्या है, प्लांटेरम किसके द्वारा लिखा गया है? जेनेरा प्लांटेरम किसके द्वारा लिखा गया है? John Ray, Carolus Linnaeus, APD Candolle, और चौथा ऑप्शन है गैस्पर बाहिन, ठीक है। इंग्लिश से भी यहाँ पर दिया हुआ है, इंग्लिश के स्टूडेंट है तो आप वीडियोस को रोककर, आप जहाँ पर ज़रूरत है रोककर आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर इंग्लिश हिंदी से दोनों से पढ़ने लगूँ तो काफ़ी समय हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हिंदी के स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, इसलिए हिंदी यहाँ पर पढ़ना अति आवश्यक है। यहाँ पर टैक्सान है, टैक्सान क्या है? एक जाति है, एक वंश है, एक वर्गीकरण इकाई है, किसी भी रैंक का वर्गीकरण समूह क्या है, नीचे कमेंट करके बताइएगा सभी के आंसर। अब यहाँ पर अगला जो प्रश्न है वो हम देखेंगे तीसरा।
तीसरा जो विकल्प यहाँ पर पूछा है क्या है, लालबाग वनस्पति उद्यान स्थित है दार्जिलिंग में, मैसूर में, लखनऊ, देहरादून। ठीक है, तो आप देखना है। और मैं यहाँ इंग्लिश वालों के लिए थोड़ी थोड़ी देर यहाँ पर रुकते जाता हूँ, आप वीडियोस को रोक कर पढ़ते जाइएगा। अब यहाँ पर जो चौथा विकल्प है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? सोलेनम मेला मेलांजेनम प्याज, रेफनस सटाइवम मूली, कैप्सिकम एन्नम मिर्च, प्रूनस परिसका आड़ू। ठीक है, ये सब विकल्प दिए हुए हैं। चूँकि यहाँ पर मैं बात करूँ तो मैं हूँ केमिस्ट्री का स्टूडेंट, ठीक है, मैं हूँ यहाँ पर केमिस्ट्री का स्टूडेंट, इसलिए मैं इन सभी के आंसर नहीं बता पाऊँगा और हो सकता है कुछ पढ़ने में वर्ड में मिस्टेक हो पाए तो उसके लिए माफ़ कर देना। बाकी मैं आपके लिए कंटेंट तो ला ही रहा हूँ, आप कम से कम मेरी बात सुन नहीं सकते तो कम से कम वीडियोस को रोक कर पढ़ तो सकते हो। ठीक है, आर्किड पुष्प का सबसे विशिष्ट भाग है गाय गायनेड्रियम और पोलिनिया, गायनोस्टेंजियम और कोरोना। तो बताना है आपको नीचे कमेंट करके। चलिए अब जो मेन पार्ट आता है क्वेश्चन आंसर का, इन क्वेश्चन आंसर को आपको रट लेना है। मैं आपको बता दूं, यदि आपके 24 में एग्जाम नहीं हुए हैं अभी तो ठीक है, बाकी अगर हो भी गए तो old paper से काफ़ी सारे प्रश्न आते आते हैं। ये मत भूलना कि भाई हम तो यहाँ 2025 में पढ़ रहे हैं, 2024 का पेपर है, कोई काम का नहीं है। इन क्वेश्चनों को तैयार कर ही लेना है आपको। ठीक है, तो चलिए अब आगे यहाँ पर बात करते हैं। सेक्शन बी में यहाँ पर 5 अंक के प्रश्न दिए हुए हैं, सॉरी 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 दो दो अंक के 5 प्रश्न दिए हुए हैं, इस प्रकार 10 अंक के हो जाते हैं टोटल। हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में ये ज़्यादा कम के हो सकते हो, तो वो देख लेना है। क्वेश्चनों को आपको गौर करना है, बाकी कुछ नहीं करना है आपको। यहाँ पहला प्रश्न पूछा है मोनोग्राफ क्या है, व्हाट इज़ मोनोग्राफ. अथवा में जो प्रश्न है वो है आईसीबीएन पर टिप्पणी लिखिए, नॉट ऑन आईसीबीएन। और जो इकाई दूसरा है इससे बात करें तो वर्गीकरण प्रणालियों की मूल श्रेणियां क्या है, what are the base basis categories of system of classification. ठीक है, यदि आपको अच्छे खासे मार्क्स लाना है तो मैं आपको बता दूं, यदि आप 2025 में पढ़ रहे हैं तो 2023 और 2024 का पेपर रट लो, मैं गारंटी दे रहा हूँ आपके सारे के सारे क्वेश्चन आपके 2023-24 के पेपर से आ ही जाएंगे। यदि आप 2024 के लिए पढ़ रहे हो, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं 2022 और 23 के पेपर पढ़ लो, एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा। हो सकता है विकल्प आए तो वो बस बाहर जाएंगे, बाकी सारे के सारे आ ही जाएंगे। और मैं यहाँ पर काफ़ी दिनों, काफ़ी सालों से यहाँ पर मैं पेपर अपलोड कर रहा हूँ, आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो एक प्रकार से आइडिया टाइप का हो जाता है कि यूनिवर्सिटियाँ पेपर कैसे बनाती हैं। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। और इकेडस और इकोटाइप में अंतर लिखिए, write difference between ecads and ecotype.
इन क्वेश्चनों को आप टिक मार्क कर सकते हैं जिसमें भी अध्ययन कर रहे हैं उसमें, या आप इन क्वेश्चनों को लिख भी सकते हैं पेज में। इकाई तीसरा से आप प्रश्न पूछा है, लाल आंकड़ा किताब पर टिप्पणी लिखिए, not on red data book. अथवा की यहाँ पर बात आती है तो यहाँ पर स्थान स्थानिकता क्या है, व्हाट इज एंडेमिज्म, ठीक है, एंड एंडेमिज्म। आप इन सभी को यदि नोट्स ना मिले तो गूगल से भी आप पढ़ सकते हैं, इजीली मिल जाएगा आपको। इकाई चौथे के यहाँ पर बात आती है तो यहाँ से प्रश्न पूछा है, कुकरबिटेसी कुल के लिए पुष्प सूत्र और पुष्प आरेख लिखिए। Write the flower formula and flower diagram for Cucurbitaceae family. अथवा में जो प्रश्न है, ब्रेसिकेसी कुल की आर्थिक महत्व लिखिए। Write economic important of family Brassicaceae. पांचवें यूनिट से यहाँ पर प्रश्न पूछा है क्या, पोएसी कुल की किन्हीं तीन विशिष्ट विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। Mention any three characteristics feature of family Poaceae. अब यहाँ पर अथवा में जो प्रश्न है, लिलिएसी कुल के दो लताओं का उल्लेख कीजिए। Mention two climbers from Liliaceae family. Section C के यहाँ पर बात आती है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दिए हैं, पाँच पाँच अंक के प्रश्न है। इस प्रकार पाँच प्रश्न पच्चीस अंक के हो जाते हैं। ठीक है, तो देखेंगे भाई किस प्रकार के यहाँ पर प्रश्न आए, पाँच अंक के हो सकता है आपकी यूनिवर्सिटी में दस अंक के हो, मतलब आते हो। ठीक है, और मैं आपको बता दूं हमारा Teligram, इंस्टाग्राम और बात करें तो What's App Group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सभी में आपको ज्वाइन हो जाना है। पेपर्स वगैरह समय समय पर आपको मिलते जाएंगे। ये तो खैर सेकेंड सेम का है, फर्स्ट सेम का मैंने अपलोड किया था, सेकेंड सेम का ये अपलोड कर रहा हूँ, थर्ड सेम का अपलोड करूँगा, थर्ड फोर्थ सेम का, तो भाई सब्सक्राइब करके रख लेना है। अब यहाँ पर इकाई एक की यहाँ पर बात आती है पाँच अंक के प्रश्न पे, पौधे की पहचान कुंजी क्या है, पहचान कुंजी के निर्माण के नियम बताइए। ठीक है, निर्माण के नियम आपको बताना है। What are plant identification keys, give the rule for the construction of identification key. अथवा की यहाँ पर बात आती है तो प्रश्न पूछा है क्या, निम्नलिखित पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखिए। हर्बेरियम वर्गीकरण साहित्य, ठीक है, हर्बेरियम और Taxonomy लिटरेचर। इकाई दो से यहाँ पर प्रश्न पूछा है क्या, पुष्पीय पौधों के किसी भी प्राकृतिक वर्गीकरण प्राकृतिक वर्गीकरण की मुख्य विशेषता बताइए और इसके गुण और दोष बताइए। ठीक है, give the salient feature of any nature system of classification of flower plant, give its merits and demerit.
दसवें नंबर का यहाँ पर सॉरी इसके अथवे की बात करें तो यहाँ पर प्रश्न पूछा है क्या आवृत बीजी पौधों की उत्पत्ति और विकास के कुछ बुनियादी पहलुओं पर चर्चा कीजिए। और इकाई तीसरा से यहाँ पर प्रश्न आया हुआ है क्या, जैव विविधता पर एक निबंध लिखिए, write an essay on biodiversity. अथवा की यहाँ पर बात आती है तो प्रश्न पूछा है क्या स्थानीय पौधों की विशेषता के सामाजिक आर्थिक महत्व का वर्णन कीजिए। डिस्क्राइब द क्या है socio economic important of local plant diversity. दसवें नंबर का यहाँ पर प्रश्न पूछा है क्या एस्केल एस्केलेपियोडेसी के पुष्प लक्षण परागण और व्यक्तिगत स्थिति का वर्णन कीजिए। ठीक है, अथवे में जो प्रश्न पूछा है वो हम देखेंगे। आपके द्वारा अध्ययन किए गए किसी भी आदिम कुल के पौधे मतलब आदिम कुल के पुष्प लक्षणों का वर्णन कीजिए। यह भी बताइए कि कुल को आदिम क्यों माना जाता है। इंग्लिश से भी आप पढ़ लीजिएगा क्योंकि काफ़ी बड़ा प्रश्न आया हुआ है। पांचवें यूनिट की यहाँ पर बात करें तो पांचवें यूनिट से प्रश्न पूछा है क्या आर्किडेसी से पुष्प संरचना की सीमा का वर्णन कीजिए। पुष्प आरेख और पुष्प सूत्र मतलब जो है यहाँ पर बनाना है आपको, सूत्र लिखना है इसका। और अतः में जो प्रश्न पूछा है वो है निम्नलिखित का तुलनात्मक वर्णन कीजिए, म्यूसेसी और जीजी बेरासी, इस पर आपको जो है वर्णन करना था तुलनात्मक। और यहाँ पर दूसरे नंबर पे भी दिया है क्या, लिलिएसी एवं एमा एमारिलिडेसी एमारिलिडेसी। तो इस टाइप का यहाँ पर कुछ आपका जो है प्रश्न क्वेश्चन पेपर आता है। इन सभी क्वेश्चनों को आपको तैयार कर लेना है। चाहे आप, मैं कह रहा हूँ कोई भी यूनिवर्सिटी से हो, आपका यदि सिलेबस मिल रहा है और लगभग सिलेबस सेम ही है तो सभी क्वेश्चनों को आपको तैयार कर लेना है। ठीक है, एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सारे पेपर मैं अपलोड कर रहा हूँ, तो हमारा Teligram और What's App Group का लिंक डिस्क्रिप्शन पे ज्वाइन कर लेना, दोस्तों को शेयर भी कर देना। बाकी ये सेकंड सेम का है, थर्ड फोर्थ सभी सेम के पेपर आपको इस चैनल पर अब देखने को मिल जाएंगे। बाकी हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है और डिस्क्रिप्शन भी आप चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर वीडियोस की लिंक वगैरह मैं दे दूंगा सारे पेपरों की। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो पर। Thanks for watching, bye.